इतना हर्पा श्री गनेशा श्री गनेशा श्री गनेशा रिशीवर यदि आपकी ये इच्छा है तो यही होग तो यही होग यदि ऐसा है तो आप किसे निर्जन स्थान पर वास क्यों नहीं करते हैं जहां निर्वेक आप एक दूसरा में रह में रह सकें तो यही होगा यह मेरे मुख से कैसे शब्द निकल रहे हैं महादेव माँ पिताश्री माँ माँ पिताश्री आप ऐसे कैसे जा सकते हैं रिशी दुर्वासा के क्रोद के कारण यह कैसा अनर्थ हो गया महादेव और माता दोनों कहा अंतर ध्यान हो गये माँ महादेव और माता आप चरण जिन जोड़कर अंतर ध्यान हो गये माँ माँ मादेव, मादा पर्वती, यह कैसा अनर्थ हो गया, जिसका मुझे भैथा वाई हुआ, गें तो गहां जा सकते हैं मादेव, मा, पिताश्री, आप ऐसे कैसे जा सकते हैं, मा, पिताश्री, गनेश्ची, कुमार कार्थिके, मैं भीतर जाकर देखता हूँ, हाँ, हारेंदीजी, जाहिए, जाहिए, हम भी ढूनते हैं, महादेव, कहाँ चले गया आप, तरशन दीजे प्रभू, हमें छोड़कर मत जाहिए, महाँ चलेगा, महादेव, माता, महादेव, आज वसंत उत्सव के शुक्तिवस्पर कैसा अनर्थ हो गया, मा, मैं तो इतने समय से मा में आने वाले परिवर्तन को लेकर चिन्तित था, मुझे आभास हो रहा था, जैसे मा कैलाश से कहीं दूर जाने वाली है, तब पिताश्री ने मुझे समझा कर मेरी चिन्ता को शान्त किया था, किन्तो ये, ये क्या हो गया, मा और पिताश्री दोनों ही कहीं चले गए, अब हम क्या करेंगे, कहां, कहां गए होंगे वो, नंदी जी, क्या हो अनंदी, बहादेव, माता, भवन क्यों बीतर नहीं है, मैंने समस्थ भवन जूल दिया, वो कहीं नहीं मिले, अर्थात पिताश्री और मा, दोनों ने ही कैलाश का परित्याग कर दिया, माँदेव, माता, ये कैसी बूलोगी मुझसे, अब क्रोध प्याक कर दुर्वासा अपने पश्चाताप की अग्नी में तप रहे हैं, जिस भग्त के जीवा से ऐसी कटोर वचन चुनकर, माँदेव और माता को खेलाश त्याग के जाना पुड़ा, उस भग्त को अब जीवित रहने का कोई अधीकार नहीं, मैं अब जीवित नहीं रहूंगा, मैं अपने प्राहन त्याग दूँँगा, रिशी दुर्वासाब! रुकिए रिशिवर ये आप क्या कर रहे हैं रिशिवर कितना विशाल है गणेश का रिदय अपने दुख को परे कर वो रिशी दुर्वासा को सांतोना दे रहा है उनके दुख को शांत कर रहा है गणेश जी कुमार कार्दी के जी आप लोग केलाश पर वो संतोन सब वना रहे थे खिंटु मैंने इस अनतोन सब को तो क्या अवसर में परिवर्थित कर दिया ये क्या कर दिया आपने रिशिवर आप जहां जाते हैं वहां कोई न कोई अनर्थ अवस्य घटता है क्रोदा वश्य आप किसी को शाप दे देते हैं अत्वा आपके कठोर वचनों से कोई बड़ी घटना घट जाती है रिशिवर ये दि मुझे थनिक दिया भास होत कि आप कैलाश की और निकल पड़ेंगे तो मैं आप से कभी नहीं खहता कि हम कैलाश चा रहें मुझे जीवित रहने का कोई अधिकार नहीं जो होना था वो हो चुकार रिशिवर अब विलाब करने का कोई लाब नहीं अब तो इस स्थिती को सुधारने का एक मात्रो पाए है ये ग्याद करना कि पिता श्री और मा कहां चले गए गणेश जी उचित कहने है यह उपा है मेरी भूल के सुधार का सभी ये मानते हैं कि रिशी दुर्वासा की उपस्तिती से अवश्य कुछ घटित होता है परंतु ये भी सत्य है कि उनके श्राप और कठोर वचनों में भी जगत कलियान का कोई कारण छुपा होता है मामा जी, किन्तु ये सत्य कैसे हो सकता है इनके श्राप और कठोर वचनों से भला किसी का भला कैसे हो सकता है इनके कठोर वचनों के कारण ही तो मा और पिताश्री अपने निवास थान क्यालाश को त्यागने पर विवश्च हो गये कुमार करती के मुझे ग्या थे आप मुझसे को पिते किन्तु जो नरायन ने का वो सकते है मैं ही वह भागा हूँ जिसने अपनी पत्नी को विशाप दे दिया था किन्तु उसके परणाम सरुक संसार का कल्यान ही हुआ था आपने अपनी ही पत्नी को शाप दिया था और उससे संसार का कल्यान हुआ था कैसे रिशिवर? हनुझ गणएश ये समय कथा सुनने का नहीं है समय देर्थ करने के स्थान पर हमें मा और पिताश्री को ढूनना चाहिए उन्हें कैलाश लोटाने का उपाई करना चाहिए भाईया, कदाचित इस कथा में ही हमारी समस्या के समाधान का कोई न कोई उपाई छिपा होगा हमें ग्याद होगा कि रिशिवर का क्रोध कल्यान कैसे करता है संभव है इस कथा से हम समझ पाएं कि आज जो भी हुआ उसका कारण क्या था और मा और पिताश्री कहां चले गए है होचे थे कई रिशिवर मेरी पत्नी कदली महर्शी और उकी पुत्री थी जो धर्म परायन और पती व्रता इस्त्री थी यह तप की घटना है जब मैं वन के मद्धे में एक दिवस अपने तपस धल पर जगत की समरिधी और शांती के लिए यग कर रहा था उसी अंत्राल मध्यान में मैं विश्राम करने के लिए लेटा और निद्रा ने मुझे घेर लिया घोर निद्रा के मद्धे मेरी पत्नी कदली कब वहां आई मुझे ज्यात ही नहीं हुआ स्वामी की पूजा के लिए पुष्पादी ले आई हुमें उनके संध्यावन्दन का समय होने ही वाला है किन्तु स्वामी कहा है? उनका आसन रिक्त क्यों है? यह क्या? मेरे जाने के पूर्ष्पादी विश्राम करने गए थे? संध्यावन्दन का समय हो गया है, किन्तु उनकी निद्रा भंग नहीं हुई यदि मैंने अभी इनकी निद्रा से नहीं उठाया, तो स्वामी का संध्यावन्दन नहीं हो पाएगा, जो अनुचित होगा, और कदाचित जिसके कारण इनका क्रोध मुझ पर बरसेगा. किन्तु गदाचित स्वामी के निद्रा भंग कर, उनके विश्राम में विराम डालने पर भी वो मुझ से क्रोधित होंगे. क्या करूं मैं, स्वामी को उनकी निद्रा से उठाऊं, अथ्वा नहीं. संध्या वंदन पूजा और उसके उपरांत यग्ये तो अत्यंत महत्त पूण है. ये पूजा मेरे स्वामी रिशी दुर्वासा के धर्म पालन के साथ-साथ, लोग कल्यान हेतु उनके यग्जी के लिए भी आवश्यक है. मुझे स्वामी को निद्रा से जगा नहीं होगा, फिर वो मुझ पर प्रोध ही क्यों ना करे? उनकी पत्मी होनी के नाते, मैं उन्हें अपना धर्म भांग करने नहीं दे सकती. स्वामी, स्वामी उठिये, उठिये स्वामी, स्वामी, मैं आपसे अनुरोध करती हूँ, उठ जाए स्वामी, उठ जाए. कौन है जो मुझे मेरे निद्रा से जगाने का दुछ साहस कर रहा है? वो जो कोई भी हो, मैं उसे भस मु कर दूँगा. स्वामी! स्वामी, स्वामी! स्वामी, स्वामी! कदली, ये कैसा खोर अनर्थ हो गया कदली? मनुश्य का एक ही दोश, उसे बार बार पच्टाने पर विवश कर देता है. क्रोध में आकर मुझसे कितना बड़ा अपराद हुआ! मेरे प्रती निस्ठावान, मेरे प्रती समर्भित, मेरे पत्ती को मेरे क्रोध ने भस्म कर डाला. रिशिवर, जो भी हुआ बहुत दुखद हुआ, किन्तो इसमें किसी का कल्यान कहा? गनेश जी, ये समझने के लिए आपको पूरी कहान ही सुननी पड़ेगी. अपनी क्रोध के कारण, अपनी पत्नी को खोकर, मैं… बहुत देशो का कुल था, और… पुत्री, पुत्री कदली… कदली, पुत्री कदली… रिशियर, यहां बीना किसी पुरुव सुचना के… पुत्री कदली कहा हो? मैं अत्यंत ब्याकुल था… अपनी पत्नी की भस्म से दूर नहीं जा पा रहा था… और उसी समय कदली के पुत्री, रिशियर, और वो अपनी पुत्री से बेट करने वहां आ गये… अरे देखो, मैं आया हूँ तुमसे मिलने… बेटी कहा हो? रिशियर दुरवासा… मेरी पत्ती भस्म हो चुकी है… प्रणाम रिशियर दुरवासा… मैं अपने तीर्थ यात्रा से लोट रहा था… मार्ग में आपका तपोस्थल भी पड़ता था… तो मैंने सुचा क्यून आपनी पुत्री कदली से भेट करता चलू… कहां है पुत्री? दिखाई नहीं दे रही है… रिशिवर के प्रश्ण का क्या हो तर्दू है… क्या हुआ रिशिदुरवासा… कोई बात है क्या… सब कुशल तो है… रिशिदुरवासा मेरा मन व्याकूल हो रहा है… पुत्री कदली… कहां है मेरी पुत्री… कहां है मेरी पुत्री कदली बताईए जी शीवर आपकी पुत्री और मेरी पत्नी कदली यहां है यहां क्या कह रहे है रेशी दुर्वासा यह यह बहस्म अर्थान कदली नहीं रेशीवर मैं गहरी निद्रा में थाँ यहां बताईए यहां थाँ पुद्री कद्री मेरे क्रूत के कारण ये घोर अनर्थ हुआ है रिशीवा अप राधी मैं हूँ ये मेरा अप राध है रिशीवा दंडित कीजिये मुझे शाप दीजिये मुझे रिशीवा मैं आपको शाप नहीं दूंगा रिशी दुर्वासा आईए, आप में और मुझ में यही भेद है आप मेरी अपराधी है पर फिर भी मैं आप पर क्रोध नहीं करूँगा जबकि आप तो बिना अपराध के भी किसी को भी शापित कर देते हैं किन्तु आपके क्रोध में भी इश्वर की किसी परमिच्छा का संकेत छिपा है आपके क्रोध के माध्यम से वो अवश्य ही संसार का कल्यान कराना चाहते हैं मेरे क्रोध मेरे शाप में जगत कल्यान छिपा है क्रोध आपका दोश अवश्य है रिशी दुरवासा फिर भी आप एक महान रिशी है निष्ठा भक्ति तपस्या अनुष्ठान में आप से बढ़कर कोई नहीं है जगत जनिने के महानतम भक्तों में आपकी गिंती होती है इसलिए आप अपने तप की शक्ति से इस शाप को भी मेरी पुत्री और अपनी पत्नी के लिए वर्दान में भी परवर्थित कर सकते हैं उचित है रिशीवर देवी कदली को अपने अनेकों जन्मों के पुण्ने के कारण महा फल परदान करने वाली ब्रिक्ष बनने का सुभाग्य प्राप्त होगा अईसा फल जो प्रतेक पुजा और यग्य का भाग बनेगा जो समस्त जीवों को संपूर्ण पोशन देगा और ये मेरे वर्दान के कारण होगा देवी कदली मैं तुम्हें वर्दान देता हूँ तुम कदली फल के ब्रिक्ष के रूप में उत्पन्न होगी आज से ये फल कदली फल के नाम से विख्यात होगा और कोई भी पूजा इसके विना धूरी मानी जाएगी इतना ही नहीं कदली फल समस्त मनुष्यों के लिए संपूर्ण भोजन बनेगा जो सरलता से उपलब्ध होगा और सभी के भूख को दूर कर वरे तुर्जा प्रदान करेगा रिशिवर का शाप तो जग के लिए वर्दान बन गया जगत को एक ऐसा फल मिला जो हर पूजा के लिए आवश्यक है आशा है रिशिवर के इस क्रोथ का भी अब कोई ऐसा ही फल मिलने वाला है किन्तो इस समय मैत्वपूर्ण ये है कि पिता श्रियर्मा है कहां कहां चले गए दोनों प्रत्य घर्टा के पीछे एक उदेश चिपा होता है इसलिए भैभीत होकर नहीं धैर्ये से उसका सामना करना चाहिए